अस्सलाम वालेकुम dear learners, how are you all? Hope you are doing well. क्या आपका भी KU online admission form submit नहीं हो रहा है? मेरा भी नहीं हुआ है। चलें आज कोशिश करते हैं और इंशाअल्लाह आज सबमिट हो जाएगा। जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि KU की वेबसाइट में आपने किस तरह से अपनी प्रोफाइल बनानी है और किस तरह से लॉगिन करना है और आ, किस तरह से बैंक स्लिप जनरेट होगी। उसके बाद फॉर्म आ गया था, फॉर्म भी मैंने फिल करके बताया था, लेकिन फॉर्म जो था वो सेव नहीं हो रहा था because of KU का जो सर्वर डाउन हो जाता है दोपहर में, ठीक है। वो मैंने आपके सामने सब करके दिखाया था, वन गो में सब कुछ हो गया था, बस लास्ट में वो सेव नहीं हुआ था। तो अभी मैंने फिर से ट्राई किया, फॉर्म खोलने की कोशिश की कि शायद मुझे दोबारा से फॉर्म फिल करना पड़ेगा। तो यही सोच के मैंने जब ओपन किया तो मेरे सामने फ़ी वाउचर, बैंक वाउचर पूरे सामने शो हो गए। It means कि मेरा फॉर्म सबमिट हो गया। अब मैं इसको प्रिंट कर रही हूँ और सेव एज पीडीएफ कर रही हूँ ताकि जब मुझे प्रिंट करवाना हो तब ये KU की वेबसाइट ना खोलनी पड़े और मेरे पास ऑलरेडी ये सेव हो। सेटिंग्स में जाके पेज साइज़ आप ए फोर साइज़ कर लीजिए और इसका ओरिएंटेशन जो है वो लैंडस्केप मोड में करेंगे और ये पीडीएफ का जो आपको नज़र आ रहा है ग्रीन सा आइकन, इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपके फ़ोन में, आपकी डिवाइस में जाके चीज़ सेव हो जाएगी। ये दो पेजेस हैं और दो के दो ही आप प्रिंट आउट करवा लीजिएगा जहाँ से भी आप करवाते हैं, ठीक है। ये एक काम कर दीजिए साइड पे। अब आते हैं हम अपने दूसरे काम की तरफ, यानी back to the form. Form तो फिल हो गया था मेरा, लेकिन फॉर्म के साथ जो अटैचमेंट डलनी थी वो, वो वाला पेज ओपन नहीं हो रहा था, ठीक है ना। तो आज हम कोशिश करते हैं कि फॉर्म के साथ जो अटैचमेंट डालना है वो भी मैं आपको बताती हूँ कौन से अटैचमेंट आएंगे और कैसे डालना है। देखें ये तमाम अटैचमेंट्स आपके डॉक्यूमेंट्स बता रहे हैं कि क्या क्या ज़रूरत है। एक तो फ़ीस डिपॉजिट स्लिप चाहिए जो आप जाके बैंक में पैसे जमा करवा के वहाँ से जो आपको स्टूडेंट कॉपी मिलेगी वो आपको डालनी है। आपका C N I C card होना चाहिए, आपके फादर का C N I C card होना चाहिए, मदर का होना चाहिए, मैट्रिक की मार्कशीट होनी चाहिए, इंटरमीडिएट की मार्कशीट होनी चाहिए। मार्कशीट नहीं है तो जिनके इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट होते हैं, यानी कि ए लेवल्स वगैरह के स्टूडेंट जो है उनके इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट चाहिए होते हैं, वो होगा। यानी इसमें से कोई एक चीज़ होगी, ठीक है, सारी चीज़ें नहीं डलेंगी जो आपके पास है। ग्रेजुएशन की आपकी लास्ट मार्कशीट होगी, जो भी आपके पास लास्ट है। जिनके अभी रिज़ल्ट वेटिंग पे है, रिज़ल्ट नहीं आया यानी मार्कशीट नहीं आई है, तो वो अपना रिसेंट जो अभी उन्होंने एडमिट कार्ड जिससे पेपर दिए है ना, वो एडमिट कार्ड का अपना पिक्चर अपलोड करेंगे, ठीक है। और ये नीचे आपको प्रोसेस बताया हुआ है कि किस तरह से फ़ाइल सबमिट करनी है। पिक्चर फॉर्मेट में होनी चाहिए, कोई स्कैन कोई पीडीएफ नहीं चाहिए। पिक्चर की साइज़ यहाँ मेंशन नहीं किया, मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि ये मैं गलती कर चुकी थी। पिक्चर का साइज़ एटलीस्ट हंड्रेड के बी से कम होना चाहिए, ठीक है।
तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि picture format J P E J format में जो पिक्चर होती है वो आप पहले से अपने सारे डॉक्यूमेंट्स की ले के रख लीजिए। देखिए मैं यहाँ से अपलोड कर रही हूँ, ये LEARNER'S HOUSE का मेरे पास जो लोगो है ये 173 के बी का था, ये मैं अपलोड कर रही थी। तो ये जो है अपलोड इस तरह से आ रहा था, उसके बाद आ रहा था प्रोसेसिंग, ठीक है। तो मुझे लगा शायद नेटवर्क का इशू होगा इसलिए प्रोसेसिंग आ रहा होगा। मैंने बारी बारी सारी चीज़ें अपलोड करनी शुरू कर दी। ये मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए यही लोगो हर जगह पे डाल रही हूँ। आपने एग्जैक्ट जो चीज़ लिखी है वो ही सबमिट करनी है, ठीक है। सी एन आई सी अगर पूछी है, आपकी पूछी है, तो आपने अपना सी एन आई सी का फ्रंट और बैक क्लियर पिक्चर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये पिक्चर सारी आप पहले से ले के रख लें, अपने मोबाइल के कैमरे से ही लीजिएगा और कोशिश कीजिएगा उस पिक्चर को छोटे साइज़ में क्रॉप करके लें। वो मैं आगे आपको बताऊंगी कि उसको किस तरह से क्रॉप करना है तो उसका साइज़ कम हो जाता है, ठीक है। ये मैंने सारी एक जगह पे सारी पिक्चर्स डाल दी, वही लोगो अपना डाला जो 173 के बी का था, ठीक है, क्योंकि मुझे इस वक्त तक पता नहीं था और यहाँ कहीं मेंशन भी नहीं था कि साइज़ छोटा कितना होना चाहिए, ठीक है। अगर मेंशन होता तो मैं वो कर देती। बहुत से आपको ज-, लोग जो हैं वो ये कहते हैं कि आप, अ, कैम स्कैनर से स्कैन करके डालें या कोई, अ, ऐप होता है मोबाइल ऐप से, उससे पिक्चर का साइज़ छोटा करें। देखिए इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, कैम स्कैनर वाला भी अलाउ नहीं है, पीडीएफ फाइल भी इसमें नहीं जाएगी, इसमें जस्ट पिक्चर जाएगी और पिक्चर का साइज़ 100 के बी आराम से आप अपने मोबाइल के कैमरे से आराम से कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको करके दिखा रही हूँ, ये वही मेरी पिक्चर है 169 के बी की, इसको मैंने छोटा किया है, ठीक है। इससे और ज़्यादा छोटा किया है तो इसकी मैं आपको डिटेल बताती हूँ। ये 148 के बी की हो गई है। अब मैं इसको और क्रॉप कर रही हूँ, एडिट करेंगे, क्रॉप करेंगे और इसको और छोटा करने की कोशिश करेंगे तो इसका साइज़ और कम हो जाएगा। तो ये इस तरह से पिक्चर आप आराम से अपने मोबाइल के जो कैमरा का सेक्शन होता है जहाँ फ़ोटोज़ सेव होती हैं वहीं से आप एडिट कर सकते हो। इसके लिए कोई ऐप की ज़रूरत नहीं है, कोई P M scanner scanner dash dash कुछ भी <laughs> ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बस ये है कि ये काम आप पहले से करके रखेंगे, यानी कि पिक्चर पहले से लेके सब चीज़ों की रखेंगे तो फॉर्म फिल करते हुए आपको ज़्यादा टेंशन नहीं होगी। दो मिनट में चीज़ें अपलोड हो जाएंगी और फट फट करके आपके सामने आ जाएंगी, ठीक है। अब देखिए मैं दोबारा से आ गई हूँ। ये मैंने कुछ एक्स्ट्रा पिक्चर डालने की कोशिश की थी कि वही साइज़ चेक करने के लिए कि शायद साइज़ की वजह से मेरा प्रोसेस नहीं हो रहा, ठीक है। तो अब मैंने ये साइज़ अपना लोगों का कम कर दिया है, 91 के बी की है और अब देखिएगा कि फ़ौरन से ये शो हो गया है, ठीक है। जैसी ही पिक्चर अपलोड होगी वो आपके पास फ़ौरन से शो भी होगी, it means कि वो अपलोड हो चुकी है सक्सेसफुली। अब दूसरा मसला जो आप लोगों को आता है वो डिस्कस करते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको जो भी अपलोड करना है वो आप एक बार ही अपलोड कर सकते हैं। जैसे ही मैंने कुछ गलत चीज़ें अपलोड कर दी हैं, ठीक है। अब इस पर मैं सही पिक्चर अपलोड करने की कोशिश कर रही हूँ, तो देखिएगा कि वो कहाँ आती है पिक्चर।
अब देखें, ये वो जो मैंने पिक्चर अभी अपलोड की है LEARNER'S HOUSE का लोगो, वो थर्ड नंबर पे आया है, ठीक है। अब मैं कोशिश कर रही हूँ कि किसी तरह मैं इसको डिलीट करूँ, लेकिन डिलीट का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो इट मीन्स कि आपसे जो गलत पिक्चर डल गई है वो डिलीट नहीं हो सकती। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप सही पिक्चर नहीं डाल सकते, आप सही पिक्चर डाल सकते हैं। उसके अलावा यानी कि आप एक्स्ट्रा में वो सही पिक्चर डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास एक ऑप्शन है। वैसे तो कोशिश कीजिएगा कि एक ही दफ़ा में आपके तमाम पिक्चर्स सही वाली अपलोड हो जाएं ताकि आपके फॉर्म में कोई ऑब्जेक्शन ना आए। लेकिन अगर बिलफ़र्ज़ कुछ ऐसा होता है कि सही पिक्चर अपलोड नहीं होती तो आप भी मेरी तरह इसी तरह आगे मतलब सही पिक्चर अपलोड करके फॉर्म वॉर्म सबमिट कर दीजिएगा। ये होगा कि फिर दो दिन बाद या जब टाइम अप हो जाता है इसका पे सबमिट करने का, उसके बाद आपके फॉर्म में एक ऑब्जेक्शन आता है। ऑब्जेक्शन के बाद आप फॉर्म में दोबारा कुछ चेंजेस कर सकते हैं, मतलब जब लास्ट डेट गुजर जाए उसके बाद भी आप चेंजेस ये कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपको दिया जाएगा, तो इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अगर ये आपके साथ मसला हो रहा है तो क्यों हो रहा है वो भी मैंने आपको बता दिया और इसका हल क्या है वो भी बता दिया, ठीक है। अच्छा, बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि मदर्स सी एन आई सी, बहुत सी ख़वातीन जो हैं जो मदर्स हैं वो देना नहीं चाहती, तो मदर्स की सी एन आई सी की जगह आप अपने फ़ादर की ही सी एन आई सी डबल लगा दीजिएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि होता है किसी किसी को इशू, के यू वालों को भी ये बात समझनी चाहिए, ठीक है। अगर कोई मसला होगा तो वही मैंने कहा ऑब्जेक्शन आ जाएगा आपके फॉर्म में, तो ऑब्जेक्शन के बाद आपको एक चांस दिया जाता है कि आप फॉर्म में वो चीज़ चेंज करके सही कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें मेरी हो चुकी हैं। उसके बाद देखें मैं बैक टू फॉर्म आ गई, मेरा ये फॉर्म पूरा जनरेट हो गया, अल्लाह का शुक्र है। अब यहाँ आप सही से देख लीजिए कि आपने सही चीज़ें सही से फॉर्म में फिल विल की हैं नहीं की, आपके सब्जेक्ट्स वो हैं, नंबर सही हैं, सब कुछ देख लें। अच्छा, व्यू ऊपर ये ऑप्शन आ रहा है, व्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको यही जो आपने फॉर्म में जो जो चीज़ें डाली हैं यानी अटैच की हैं वो आपको शो हो जाएंगी कि आपने क्या क्या डाली है, तस्वीर, मार्कशीट जो भी डाली है, ठीक है। फिर उसके बाद आप दूसरा ऑप्शन आता है, कहाँ गया, हाँ, अपलोड का। दूसरा ऑप्शन अपलोड का है। तो इसी फॉर्म में जो ये अभी हमने सारी चीज़ें अटैच की हैं, अटैचमेंट्स, इसमें फिर से ये अपलोड का ऑप्शन आ रहा है। इसमें आप कुछ चेंज करना चाहें तो वही चेंज कर सकते हैं। फिर बैक टू फॉर्म जाएं, तीसरा ऑप्शन आता है अपडेट का, यानी फॉर्म में जो लिखा हुआ है, जो टाइप किया हुआ है, उसमें कुछ चेंजेस करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। उसमें मैं गई थी और मैंने कोशिश की कि मैं ये फ़ी पेड डेट चेंज कर दूँ, तो मेरा डेट चेंज नहीं हो रही थी, पता नहीं क्या इशू था, बस नहीं हो रही थी, ठीक है। उसके बाद नीचे भी मैंने एक दो चीज़ों पे ट्राई किया क्लिक करने का कि कुछ चेंजेस हो जाएं, अपडेट हो, जैसे ये थर्ड चॉइस जो थी नन लिखा हुआ है, इस पर मैं चेंज करना चाह रही थी, ये भी नहीं हुआ। और ये देखें बॉक्स रेड कलर का आ रहा है, तो वही रेड कलर का मतलब कि कुछ मसला है। खैर अपडेट किया, अपडेट भी नहीं हो रहा था। <laughs> इट मीन्स इस पर कुछ नहीं कर सकते हम, जो हो गया एक दफ़ा फॉर्म फिल हो गया। इसलिए मैंने कहा था शुरू में ही मेरी पहली वाली वीडियो आराम से देख लीजिएगा, इसलिए वो मैंने वन गो में लाइव आपके सामने हर चीज़ फिल करके बताई है। मार्कशीट्स अपने सामने रखिएगा, उससे देख के हर चीज़ फिल कीजिएगा। ये ना हो कि आपकी सारी चीज़ें पे आगे पीछे हो जाएं या कुछ गलत हो जाए, फिर ये फॉर्म कैंसिल हो जाएगा। लिखा हुआ कुछ गलत होगा तो कैंसिल हो जाएगा। हाँ, अटैचमेंट में कोई मसला होगा, चीज़ें सही अपलोड नहीं की होंगी, उसके लिए आपको ऑब्जेक्शन आ जाएगा शॉर्ट ऑफ डॉक्यूमेंट का, ठीक है। तो ये ऑप्शन है, लास्ट में है सबमिट का रेड वाला बटन, ये सबमिट करेंगे, इट मीन्स कि आपको फॉर्म सबमिट करना है, ठीक है। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो एक और आपके पास विंडो खुल जाएगी, इसमें ये तमाम चीज़ें लिखी हुई हैं, वो पढ़ के देख लीजिए और इस पर टिक टिक कर दीजिए कि I have attach all the required documents, ठीक है। इसको सही से पढ़ लीजिएगा प्लीज़, पढ़ के फिर किया करें। और ये मैं सबमिट कर रही हूँ, हालांकि मैंने कुछ भी सही अपलोड नहीं किया, लेकिन यहाँ पे भी फिर से मैसेज आ रहा है कि जो आपने डाला है, लिखा है, वो एडिट नहीं हो सकता, अपडेट नहीं हो सकता। तो ओके है तो ओके करें, तो आपकी चीज़ सबमिट हो गई। देखें मेरी सब सबमिट हो गई है, ठीक है। अब अगर आप इसमें ऊपर देखें तो ये लिखा हुआ है कि स्टेटस आपको दो दिन बाद पता चलेगा इसी वेबसाइट पे कि अगर आपकी चीज़ पूरी कंप्लीट है या शॉर्ट ऑफ डॉक्यूमेंट है तो ये दो दिन बाद आपको पता चलेगा। मेरे पास भी जब मैसेज आएगा, मैसेज भी आएगा और ईमेल भी आ सकती है, ठीक है, और वेबसाइट पे जाके भी चेक कर सकते हैं। मेरे पास जब ऐसा कुछ आएगा तो मैं आपको बता दूँगी, बल्कि उसकी वीडियो बना के दे दूँगी। और अगर आपको ये पूरा फॉर्म भी प्रिंट आउट करना है अपनी एक तरह से अपने याद दहानी के लिए कि हमने ऐसा कुछ फिल किया था, हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं है प्रिंट आउट की क्योंकि ऑनलाइन आप सबमिट कर रहे हैं, लेकिन अगर आपको करना है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।